डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और मेरा नाम है आयुष। तो अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और अगले साल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो इस वीडियो में जो CBSE ने double exam कराने का जो फैसला लिया है उसका पूरा पोस्टमार्टम करने वाले हैं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके जितने भी कंफ्यूजन है, क्वेश्चन है, उसको इस वीडियो में कवर कर दूं, और नहीं अगर कोई छूट जाता है तो उसको नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो हुआ है स्टूडेंट ऐसा कि आप रात में सोए थे और अचानक CBSE ने एक झटका दे दिया कि बाबू अब हम double exam कराएंगे। अब बच्चे हो गए परेशान। तो परेशान होने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, बस शांति से बात को समझिए। CBSE ने क्या कहा है कि वो जो है अब जो बोर्ड वाला जो फैशन है उसमें टर्म वन और टर्म टू एग्जाम लेगा, टर्म वन लेगा और टर्म टू एग्जाम को लेगा। ठीक, इतना CBSE बोर्ड ने कहा है कि टर्म वन टर्म टू को लेंगे। टर्म वन को भैया हम नवंबर दिसंबर के बीच ले लेंगे, ठीक, और टर्म टू को जो अप्रैल मार्च में होता था बोर्ड एग्जाम, उस फैशन पे हम लोग ले लेंगे। अब इसकी नौबत क्यों आई सो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए स्टूडेंट, अभी जो मार्क्स मिल रहा है, जो आपके सीनियर पास हुए हैं बोर्ड कैंसिल होके, तो स्कूल वाला सबको 95 परसेंट नाइन्टी परसेंट दे रहा है, एकदम कुछ भी करके दे रहा है, कुछ भी दक्षिणा उक्षिणा लेके कुछ भी सिस्टम से दे रहा है। तो अब बोर्ड सोच रहा है कि अरे तोरी की तो सब बच्चा मलाई काट रहा है, एकदम सब 95 परसेंट नाइन्टी परसेंट ला रहा है, तब तो ये देश उलट जाएगा। तो इसके लिए ये एकदम जो ये सिस्टम है इसको लाया गया है। अब देखिए स्टूडेंट, टर्म वन एग्जाम में क्या कहा गया है कि जितना भी आपका अभी सिलेबस है, जितना भी सिलेबस है उसमें कुछ सिलेबस को रिड्यूस किया जाएगा और जितना भी सिलेबस बचेगा उसका 50 परसेंट सिलेबस इधर और 50 परसेंट इधर बंटवारा होगा। अब सर सिलेबस क्या है, सिलेबस कब आएगा, तो इसके लिए थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा ही सा आपको धैर्य रखने की ज़रूरत है। 10 से 15 दिन में आपको पूरा जो सिलेबस है वो मिल जाएगा। इसके लिए ज़्यादा एकदम हुलबुल्ली नहीं करना है, एकदम हुलबुलाना नहीं है, एकदम आपको दे दिया जाएगा बोर्ड के वेबसाइट पे, ठीक है। बस इतना आप लोग याद रखिए। अब ये टर्म वन एग्जाम जो होगा, जो 50 परसेंट सिलेबस का होगा स्टूडेंट, ये टोटली एमसीक्यू बेस्ड होगा, जो ओएमआर सीट पे लिया जाएगा, ठीक है। ठीक है सर, इतना तक समझ गए कि एमसीक्यू होगा, ओएमआर सीट पे लिया जाएगा। और ये जो एग्जाम है ये आप ही के स्कूल में लिया जाएगा, इस बात को भी गांठ बांध के रख लीजिए, स्कूल में लिया जाएगा। अब बच्चे सोच रहे होंगे कि सर स्कूल में लिया जाएगा तो वही क्लास वाला एग्जाम होगा, मतलब चीटिंग वूटिंग करके काम चल जाएगा, तो बिल्कुल नहीं। यहाँ पे CBSE के पूरे एक्सटर्नल रहेंगे, उसी के जो एग्जाम कंट्रोलर रहेंगे, सभी आपके स्कूल में बैठे रहेंगे। और शाम में ही जो आप ओ एम आर सीट देंगे वो CBSE के साइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद अप्रैल में क्या होगा कि 50% सिलेबस का एग्जाम होगा। अभी ये कैसे होगा, एमसीक्यू होगा कि थ्योरी पे होगा, इस पे अभी बहुत क्लियर बात नहीं कही गई है बोर्ड के द्वारा। और ये तो निश्चित जो बाहर सेंटर पे होते थे उस टाइप से होंगे, और इसमें जैसा बोर्ड का पैटर्न चलता आ रहा है उस टाइप से इसमें एग्जाम होगा। इतना CBSE ने स्टूडेंट कहा है। अब ध्यान देने वाली बात है कि दूसरा उन्होंने क्या कहा है कि मान लीजिए टर्म वन एग्जाम के वक्त नवंबर और दिसंबर में स्कूल बंद रह गया, स्कूल एकदम क्लोज है, क्योंकि आप देख रहे हैं अभी बिहार में हमारे 6 जुलाई से स्कूल खुलने वाला है, लेकिन अभी महाराष्ट्र सब में बंद है। तो क्या किया जाएगा, एग्जाम को नहीं लिया जाएगा। इस बात को गांठ मान लीजिए, एग्जाम को नहीं लिया जाएगा। लेकिन इस पे उतना क्लैरिटी नहीं है कि ऑनलाइन ले ले, कुछ भी कहा नहीं जा सकता, बस इतना ही कहा गया है। उसके बाद क्या कहा गया है कि अगर मान लीजिए कि अप्रैल में, मार्च में, जैसे इस बार था कि कोरोना एकदम बेसंहार हो गया, कोरोना कह रहा है हम भी बोर्ड एग्जाम देंगे, तुम बच्चा को बोर्ड में बुलाओगे हम भी वहाँ पहुँच जाएंगे, तो बोर्ड एग्जाम नहीं होगा। तो इसी के आधार पे आपको मार्क्स दे दिया जाएगा, यही टर्म वन के आधार पे। मान लीजिए कि टर्म टू जब हो रहा है, एक बार और समझने का कोशिश कीजिए, अप्रैल में टर्म टू हो रहा है, अगर कोरोना वायरस यहाँ आ गया, एग्जाम नहीं हुआ, तो क्या होगा? क्या होगा, इसी में का आधार पे आपको मार्क्स दे दिया जाएगा। पूरा डाटा तो CBSE के पास रहेगा, इसी में आपका बढ़ा चढ़ाकर मार्क्स यहाँ दे दिया जाएगा। ठीक, इतना याद रखना है। और एक और बात कहा गया CBSE द्वारा कि अगर टर्म टू अप्रैल में एग्जाम हो जाते हैं तो इसका वैल्यू थोड़ा सा कम दिया जाएगा और इसका वैल्यू ज़्यादा मार्क्स का दिया जाएगा, और तब दोनों को ऐड करके आपको मार्क्स दे दिए जाएंगे। इसमें कुछ भी नया नहीं है। अब कहेंगे आपकी सर ये क्या बता रहे हैं, कुछ भी नया नहीं है। देखिए स्टूडेंट, आपके जो भैया दीदी होंगे जो आज से तीन साल पहले टेंथ किए होंगे, उनमें एक सिस्टम था सीजीपीए सिस्टम, और आपके भैया दीदी आपके साथ पढ़ रहे होंगे तो आप भी समझ रहे होंगे। यहाँ तक कि आपने भी सेवेंथ एट्थ क्लास तक सीजीपीए सिस्टम को देखा है, जिसमें एस ए वन एग्जाम और एस ए टू एग्जाम होता था, समेटिव असाइनमेंट और समेटिव असाइनमेंट टू। वही वाला सिस्टम ये आया है टर्म वन और टर्म टू, बाकी बात इसमें कुछ भी नहीं है। अब आपको क्या ध्यान रखने की जरूरत है, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्टूडेंट, इसको मैं रफ कर रहा हूँ, थोड़ा सा समझिए कि जादू आपको दे देते हैं, जो बच्चा सब भाग गया होगा भाग जाए, आप बैठे हुए ध्यान से समझिए। इसको हम, ये मिटाना है और इसको मिटा दिए, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए आपको क्या ध्यान देना है, सब बड़ी बड़ी गलतियां हैं। टर्म वन एग्जाम जो होगा अब नवंबर में होगा, दो से तीन महीने के आपके पास समय है। जो भी देख रहे हैं class 10 के देख रहे हैं या क्लास 12 के देख रहे हैं, आपको यही कहूँगा कि आप टर्म वन के लिए अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, क्योंकि स्टूडेंट क्यों जरूरी है, अगर मान लीजिए कि टर्म वन में आपके बहुत बेहतर मार्क्स आ गए अगर जस्ट इमेजिन कीजिए 100 मार्क्स का अगर पेपर हुआ, अगर आपके इसमें 90 आ गए, तो अगर टर्म टू एग्जाम नहीं होता है अप्रैल में कोरोना के वजह से, तो आप बहुत अच्छा वहाँ स्कोर कर जाएंगे। इस बात को अच्छे से ध्यान रखिएगा। उसके बाद अभी से जब आप पढ़ाई करेंगे टर्म वन के लिए, एमसीक्यू पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, ये बात हुआ। अब टाइम ड्यूरेशन क्या होगा सो समझ लीजिए एग्जाम का। तो टर्म वन एग्जाम 90 मिनट का होगा, सिर्फ और सिर्फ 90 मिनट का। और टर्म टू एग्जाम जो होगा आपका वो होगा दो घंटे का। इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है स्टूडेंट। तो यही कहूँगा, कुछ भी नया नहीं है, एमसीक्यू आपको पढ़ने हैं टर्म वन एग्जाम के लिए। अब सर अभी से क्या करें, अभी तो सिलेबस भी नहीं आया, तो घबराइए मत। अभी तक जो आपका जो शुरुआती चैप्टर है उसको बहुत मज़े में पढ़िए, उसका एमसीक्यू करते रहिए, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि सर ये गुड है या बैड है, क्योंकि आप लोग का मैं देख रहा था एक मेल आया था कि सर ये आया है, इस पर थोड़ा बताइएगा कि ये अच्छा है या बुरा है, गुड और बैड। तो देखिए स्टूडेंट, हर चीज़ का दो पहलू होता है, अच्छा भी होता है बुरा भी होता है। इसका अच्छा पहलू ये है कि आप लोग के लिए भलाई हो गई कि जैसे ट्वेल्थ के हमारे स्टूडेंट होंगे तो कितना पढ़ना है फिजिक्स में, मैथ में, तो चलिए एकदम सदाबहार हो जाएगा, आधा आधा पढ़ना रहेगा, बहुत मज़े में आप लोग पढ़िएगा, इतना याद नहीं हो पाता है, ठीक। बैड इम्पैक्ट इसका यही है कि आपको एक लफड़ा में फंसा दिया कि हाँ फिर टर्म वन दो, फिर टर्म टू दो, सर पे एक प्रेशर था, नहीं तो एकदम सर फरवरी में उठते एकदम सूत उठ के अब मार्च में बोर्ड से दो दो हाथ कर लेते। तो यही सब बात है, ठीक है। आपके लिए ही कोई भी सरकार सोचती है, आप ही के लिए सोचती है। सरकार का मेन यही सोचना था कि फिर जाके वो मार्च अप्रैल में हंगामा न उठ जाए कि बोर्ड नहीं होगा नहीं होगा, क्योंकि कोरोना तो ये चोटा अभी जा नहीं रहा, अभी तो यहाँ क्या कहते हैं आधार कार्ड बना के यहीं सेट हो गया है। तो सरकार भी सोच रही है कि कैसे कैसे किया जाए, इसी को लेकर ये निर्णय लिया गया है। घबराने की जरूरत नहीं है। एक बार और बता दूं, सिलेबस आ जाएगा, इसके लिए बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। सर क्या उसमें रिडक्शन होगा? तो बिल्कुल 10 से 12 परसेंट उसमें रिडक्शन होगा, लेकिन अभी नहीं आया है तो उस पर कोई भी अटकले मतलब कि कोई भी सोचना या हल्ला करना जरूरी नहीं है। बोर्ड है, मेंबर है, बैठ के बना ही रहे होंगे, उनके पास भी समय नहीं, हमारे पास भी नहीं है, तो पढ़ते रहे। 10 से 12 दिन में आपको सिलेबस की भी वीडियो मैं दे दूंगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।